नमस्कार, मैं विद्याशंकर तिवारी हूं इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए और लोकसभा सीटों की श्रृंखला में बात करेंगे शाहाबाद प्रक्षेत्र की सीट काराकाट की। जी, जहां से रालोसपा प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा सांसद है, वो केंद्र में मंत्री भी रहे, लेकिन आ, जब सीटों के बंटवारे को लेकर के उलझन होने लगी तो वो जो है एन डी ए छोड़ करके महागठबंधन में जा मिले और वो यहाँ पे आ, आ करके पिछला चुनाव काराकाट से लड़े थे। चूँकि बी जे पी और का के साथ उनका गठबंधन था, लोजपा के साथ था, इसलिए वो पिछला चुनाव निकाल ले गए थे और उन्होंने जो है आर जे डी के कांति सिंह को हराया था। लेकिन इस बार थोड़ा सा मुकाबला दूसरे तरह का होने जा रहा है, क्योंकि यहाँ से इस बार आ, आ, काराकाट में जो अब की बार समीकरण बन रहा है वो कुछ इस तरह का बन रहा है कि अब जे डी यू आ गई है बी जे पी के साथ, तो जे डी यू, बी जे पी और जो है लोजपा रामविलास पासवान की पार्टी एक साथ हो गई है और दूसरी तरफ महागठबंधन है जिसमें कांग्रेस है, रालोसपा है, हम हैं, आर जे डी है वगैरह वगैरह, कम्युनिस्ट पार्टियाँ भी हैं। तो इस बार क्या समीकरण बनेगा और इस सीट का क्या इतिहास रहा है, इस पे बात करते हैं। तो ये सीट जो है पहले विक्रमगंज के नाम से थी और दो हज़ार आठ के परिसीमन में विक्रमगंज लोकसभा सीट और विधानसभा क्षेत्र सब खत्म कर दिए गए और काराकाट के नाम से ये नई सीट बनी थी। और जो इसमें पहले काराकाट जो है रोहतास नगर में आता है और इस क्षेत्र में औरंगाबाद ज़िले के गोह, नबीनगर और ओबरा और रोहतास ज़िले के तीन विधानसभा क्षेत्र नोखा, डिहरी और काराकाट इसमें हैं, यानी कुल छः विधानसभा सीटें इस क्षेत्र में आती हैं। तो दो हज़ार आठ के परिसीमन के बाद जो दो हज़ार नौ का पहला चुनाव हुआ था उसमें जो जे जे डी यू के कैंडिडेट हैं जो कि पिछले चुनाव में तीसरे नंबर पर रहे थे महाबली सिंह, उन वो जीते थे यहाँ से और उन्होंने कांति सिंह आर जे डी के कांति सिंह को यहाँ से हराया था। और जो दो हज़ार चौदह का चुनाव हुआ उसमें जो है उपेंद्र कुशवाहा ने जो है कांति सिंह को हराया, आर जे डी के कांति सिंह को, और जो महाबली सिंह थे वो जो है चले गए थे तीसरे नंबर पे। तो इस बार का जो चूँकि उपेंद्र कुशवाहा उधर महागठबंधन में जा मिले हैं और जे डी यू इधर आ गया है, इसलिए इस बार माना यह जा रहा है कि महाबली सिंह और ये उपेंद्र कुशवाहा दोनों एक ही जात कोयरी से आते हैं और जबकि खुद नीतीश कुमार जो है कुर्मी जाति से हैं। तो आप देखे होंगे कि एन डी ए में जब भी जब तक रहे उपेंद्र कुशवाहा उनकी नीतीश कुमार से पटती नहीं थी, क्योंकि नीतीश कुमार भी इस कोयरी वाले वोट बैंक पर जिस वर्ग से ये आते हैं वो अपना दावा जताते हैं। यह दोनों मिलती जुलती जातियां हैं, तो इस वजह से इनमें छत्तीस का आंकड़ा हमेशा रहा और अंततः वो नीतीश कुमार की वजह से ही छोड़ करके जो है एन डी ए छोड़ करके उपेंद्र कुशवाहा जो है महागठबंधन में जा मिले। तो इस बार दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में माना ये जा रहा है कि यदि जे डी यू के खाते में ये सीट आती है और इधर से महाबली सिंह उतरते हैं तो मुकाबला कांटे हो जाएगा, क्योंकि दोनों कोयरी जाति से ही है। कांति सिंह का टिकट इसलिए कटने की संभावना ज़्यादा लग रही है क्योंकि एक तो यहाँ से सिटिंग सांसद हैं उपेंद्र कुशवाहा, निश्चित रूप से महागठबंधन में गए हैं तो कुछ शर्तों के साथ ही गए होंगे। दूसरी बार कि कांति सिंह कांति सिंह लगातार दो बार से चुनाव हार रही है, इसके पहले वो पुरानी सीट से दो बार यहाँ से सांसद रह चुकी है। तो ये कुछ परिस्थितियां बन रही है इस सीट की। अब देखते हैं आगे चल के क्या समीकरण बनता है, क्या आ, और कोई आएगा, क्योंकि इनको भी रालोसपा प्रमुख जो उपेंद्र कुशवाहा है ये भी बाहरी है, वो ये भी इस क्षेत्र से नहीं आते हैं, तो एक आरोप इन पर लगता है कि ये बाहरी है। तो देखने वाली बात होगी कि महागठबंधन में सीट बंटवारे में ये सीट किसके पास जाती है और इधर एन डी ए में किसके पास जाती है। लेकिन उम्मीद यही है कि उपेंद्र कुशवाहा और जे डी यू को ये सीट जाएगी। तो जो भी इसमें अपडेट होगा हम आपको अवगत कराएंगे। आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर, उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जा करके अपना कमेंट जरूर लिखें। Thank you.